Hey guys, welcome on our YouTube channel teaching warrior. मेरा नाम है Deepika और हम करने वाले हैं cdp के मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs। बट उससे पहले मैं आपको बता दूं, मेरी वीडियो हफ्ते में सिर्फ तीन दिन आती है, मंडे, वेडनेसडे एंड फ्राइडे, और ये आती है ग्यारह बजे। ठीक है, अब देखते हैं हमारी पिछली वीडियो में पूछा गया क्वेश्चन था, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया है, किसने इसका प्रतिपादन किया है। तो ये इसका जो सही आंसर किया है वो है Pawan Joshi sir, Pawan Joshi sir and Mahipal Bishnoi sir, Niket Shakya ji, Manish Meena ji and Abhi Upadhyay और गणपत कुमार सर। साथ ही साथ गणपत कुमार सर ने इसे बहुत अच्छे से एक्सप्लेन भी किया और इसके अन्य जो नेम है वो भी दिए हैं, जो कि आप स्क्रीन पर शो है, आप देख सकते हैं। अब हम करते हैं हमारे आज का क्वेश्चन। आज का जो क्वेश्चन आपको बताना है, यानी कि क्वेश्चन ऑफ द डे है आपके लिए, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक बाल विकास की कितनी अवस्थाएं हैं? और आपके ऑप्शन है नंबर एक थ्री या फोर फाइव सिक्स। ठीक है, इसका जो सही आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में जाकर के बताना है एंड जो इसका सही कमेंट करेगा यानी कि सही आंसर बताएगा उसका नेम नेक्स्ट वीडियो में उसका कमेंट जरूर शो किया जाएगा। तो प्लीज़ आप सही आंसर कीजिएगा एंड कमेंट जरूर कीजिएगा। अब हम देखते हैं हमारे आज के क्वेश्चंस। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, अधिगम में डैश ने प्रभाव का नियम दिया था। तो ये जो प्रभाव का नियम दिया था ये है थॉर्नडाइक। ठीक है, थॉर्नडाइक के दो प्रकार के नियम हैं, एक है मुख्य नियम और दूसरे हैं गौण नियम। मुख्य नियम में उन्होंने तीन नियम दिए हैं और गौण नियम में उन्होंने पांच नियम दिए हैं। ये जो प्रभाव का नियम है ये मुख्य नियम में से एक है। ठीक है, और थॉर्नडाइक की दो बुक आपको याद रखनी है, एक है शिक्षा मनोविज्ञान और दूसरी है एनिमल इंटेलिजेंस। ठीक है, ये दो बुक आपको याद रखनी है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस विधि का उपयोग स्मृति के मापन के लिए नहीं किया जाता है? तो जिस विधि का उपयोग नहीं किया जाता है वो है तार्किक विधि, और जिसका किया जाता है वो है प्रत्य प्रत्याख्यान विधि, पहचान विधि, पुनः सीखना विधि, या फिर जो दूसरी है वो है पुनः निर्माण विधि। ठीक है, और यहाँ शब्द आया है स्मृति। स्मृति से आप याद रख लीजिए विस्मृति। ठीक है, विस्मृति यानी कि विस्मरण के जो कर्व दिए थे वो दिए थे एबिंगहॉस ने। ठीक है, एबिंगहॉस ने, एबिंगहॉस ने दिए थे। ठीक है, और ये जर्मन के थे। इन्होंने अधिगम पर प्रयोग करके कुल इक्कीस सौ निरार्थक शब्द दिए थे, यानी कि अर्थहीन शब्द दिए थे, और जिस सूत्र के आधार पर दिए थे वो था सी वी सी। ये भी पूछा जाता है, ये भी याद रखना प्लीज़। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण टीएटी का विकास डैश के द्वारा किया जा, किया गया था। तो ये जो टीएटी परीक्षण था ये किया था मॉर्गन एवं मुरे ने और ये किया था 1935 में। और इसमें जो कार्ड होते हैं वो कुल 30 कार्ड यूज़ होते हैं और जब हम ये प्रयोग कर रहे होते हैं उस समय ओनली 20 कार्डों का प्रयोग किया जाता है। इसमें जो पहले कार्ड थे वो कुल 31 कार्ड थे, ठीक है, और बाद में मरे के द्वारा एक कार्ड हटा दिया गया तो ये 30 रह गए और जो कार्ड हटाया गया था वो था सोलवा कार्ड। ये जो कार्ड था ये ब्लैंक कार्ड था और इसमें रचना शक्ति और कल्पना शक्ति सर्वाधिक थी, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और ये इसका जब हम प्रयोग करते हैं तो तीन प्रकार के, यानी कि तीन प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं या फिर तीन प्रकार के जो पक्ष रखे जाते हैं, ठीक है, ये भी याद रखना। पहला होता है कि जब हम बच्चों को चित्र दिखाते हैं तो पूछते हैं कि इसमें पहले क्या हो रहा था, ठीक है, फिर पूछते हैं अब क्या होगा और आगे क्या होने वाला है। इस तरीके के तीन प्रकार के पक्ष रखे जाते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान है। तो मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान है कि बाल केंद्रित शिक्षा, ठीक है, तो इसका जो ऑप्शन सही है वो है डी, यानी कि बाल केंद्रित शिक्षा। अब देखते हैं नेक्स्ट, कौन सा वृद्धि और विकास के सिद्धांत से संबंधित नहीं है? तो देखिए जो संबंधित है वो है निरंतरता का, समन्वय का और व्यक्तिकता का सिद्धांत। जो नहीं है वो है वर्गीकरण का सिद्धांत, यानी कि जो इसका आंसर सही होगा वो है बी, वर्गीकरण का सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा शिक्षण में पाठ प्रस्तावना सोपान सीखने के किस नियम पर आधारित है? तो ये जो प्रस्तावना सोपान है ये सीखने की तत्परता के नियम पर आधारित है, ठीक है, यानी कि हम पहले प्रस्तावना इसलिए रखते हैं कि बच्चे सीखने के लिए तत्पर हो जाएं। और ये जो तत्परता का नियम है ये किसने दिया था? ये थॉर्नडाइक ने दिया था। उनके जो मुख्य तीन नियम थे उनमें से एक है, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट, संप्रत्यय निर्माण का प्रथम सोपान है। तो जब भी कोई संप्रत्यय निर्माण होता है उसके लिए प्रथम सोपान होता है प्रत्यक्षीकरण, ठीक है, यानी कि हम उसे सामने से देखें या फिर उसके प्रत्यक्ष रूप से अनुभव लें, तो इसे ही हम कहते हैं प्रत्यक्षीकरण। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेक्षणात्मक अधिगम संप्रदाय डैश के द्वारा दिया गया था। तो ये जो प्रेक्षणात्मक अधिगम है ये दिया था बंडूरा ने, ठीक है। और इससे आपको याद रखना है बंडूरा ने जो सिद्धांत दिया था उसे हम कहते हैं मॉडलिंग Theory, ठीक है, मॉडलिंग Theory कहते हैं। और कुछ टर्म भी दिए थे जैसे कि सेल्फ एफिशिएंसी, और इन्होंने जो इन्होंने जो मॉडलिंग के चरण बताए थे वो कुल चार चरण बताए थे, ठीक है, चार चरण बताए थे। कौन कौन से? अटेंशन, रिटेंशन एंड रिप्रोडक्शन और मोटिवेशन, ठीक है, ये भी याद रखना है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। उदाहरण, निरीक्षण, विश्लेषण, वर्गीकरण और नियमीकरण निम्नलिखित में से किस विधि के सोपान हैं? तो ये जो सोपान है ये है आगमन विधि के। अब ये जो आगमन विधि है ये किस नियम पर काम करती है? ये करती है उदाहरण से नियम की तरफ, ठीक है, यानी कि इस विधि में हम उदाहरण पहले देते हैं और नियम बाद में बताते हैं। और इसके कुछ नियम याद रखने हैं, जैसे कि मूर्त से अमूर्त की ओर, स्थूल से सूक्ष्म की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर, विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, ये आपको याद रखने हैं। और व्याकरण के जो नियम होते हैं उनको स्थापित करने के लिए ये उपयोगी होती है, क्योंकि इसमें उदाहरण पहले दिए जाते हैं। और यहीं अगर बात करें निगमन विधि की, तो इसमें नियम पहले देते हैं और उदाहरण बाद में, यानी कि पहले से जो स्थापित नियम हैं, नियम या सूत्र हैं, उनका ही प्रयोग किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है बी, यानी कि आगमन विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवधान के अवधान के आंतरिक अथवा व्यक्तिनिष्ठ निर्धारक है। अवधान यानी कि ध्यान, ठीक है, तो इसके जो आंतरिक एवं व्यक्तिनिष्ठ निर्धारक हैं वो है रुचि, लक्ष्य, अभिवृत्ति। यानी कि आपकी उसमें रुचि कैसी है, लक्ष्य के प्रति आप कितने तत्पर हो और आपका दृष्टिकोण कैसा है, यानी कि अभिवृत्ति। तो इसका जो सही आंसर है वो है ए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल मनोविज्ञान का क्षेत्र है। तो बाल मनोविज्ञान का क्षेत्र है गर्भावस्था से किशोरावस्था की विशेषताओं का अध्ययन करना, ठीक है, तो इसका जो सही होगा वो है डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह अवस्था जो कि माता के 21वें गुणसूत्र जोड़े के अलग ना हो पाने के कारण होती है कहलाता है। तो ये है डाउन सिंड्रोम, ठीक है, यानी कि ए। और इसमें आपको याद रखना है जब 46 की जगह 47 गुणसूत्र हो जाते हैं तो होता है डाउन सिंड्रोम, और अगर 46 की जगह 46 की जगह 45 गुणसूत्र हो जाते हैं तब इसे हम कह, तब जो सिंड्रोम होता है वो होता है टर्नर सिंड्रोम, ठीक। और एक याद रखना है कि 46 की बजाय अगर 47 गुणसूत्र हो जाए और इसमें जो लिंग गुणसूत्र है वो दो की बजाय तीन हो जाए तब जो सिंड्रोम हो जाता है वो है क्लीन क्लीनफेल्टर सिंड्रोम, ठीक है। इसका जो आंसर सही है वो है ए, यानी कि डाउन सिंड्रोम। अब देखते हैं नेक्स्ट, कोहलबर्ग के अनुसार किस अवस्था में नैतिकता बाहरी कारणों द्वारा निर्धारित होती है? तो ये है पूर्व पारंपरिक अवस्था, ठीक है। जो कोहलबर्ग थे इन्होंने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया था और इसमें जो लेवल बताए थे, लेवल वो कुल बताए थे थ्री और जो स्टेज बताई थी वो है सिक्स, ठीक है। यानी कि हर लेवल पर कुल दो स्टेजेस होती हैं और जो लेवल थी वो थी पूर्व पारस्परिक या फिर पूर्व परंपरागत अवस्था, दूसरी थी परंपरागत या फिर पारस्परिक अवस्था, तीसरी थी पश्च पश्चात पारंपरिक या फिर पारस्परिक अवस्था। तो ये इनकी कुल तीन लेवल थे और स्टेजेस कुल सिक्स थी, ये भी आपको याद रखना है। आप देखते हैं नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही क्रम है? तो इसका जो सही क्रम है वो है डी, यानी कि अंडाणु शुक्राणु, फिर युग्मज, फिर ब्लास्टोसिस्ट। नेक्स्ट है अंतर्मुखी, बहिर्मुखी तथा उभयमुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण डैश के द्वारा किया गया है। तो अंतर्मुखी, बहिर्मुखी एवं उभयमुखी जो व्यक्तित्व है इसका वर्गीकरण किया है युंग ने। बट वास्तव में युंग ने जो वर्गीकरण किए थे वो दो ही थे, यानी कि अंतर्मुखी और बहिर्मुखी, और जो ये उभयमुखी है ये इनके बाद में शिष्यों ने किया है, ये आपको याद रखना है। एंड आज की वीडियो हम लोगों ने कुल पंद्रह क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं एंड आई होप ये आपको पसंद आए होंगे। अगर ये आपको पसंद आए हैं तो प्लीज़ आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching. तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, अधिगम में डैश ने प्रभाव का नियम दिया था। तो ये जो प्रभाव का नियम दिया था ये है थॉर्नडाइक, ठीक है। थॉर्नडाइक के दो प्रकार के नियम हैं, एक है मुख्य नियम और दूसरे हैं गौण नियम। मुख्य नियम में उन्होंने तीन नियम दिए हैं और गौण नियम में उन्होंने पांच नियम दिए हैं। ये जो प्रभाव का नियम है ये मुख्य नियम में से एक है, ठीक है। और थॉर्नडाइक की दो बुक आपको याद रखनी है, एक है शिक्षा मनोविज्ञान और दूसरी है एनिमल इंटेलिजेंस, ठीक है। ये दो बुक आपको याद रखनी है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस विधि का उपयोग स्मृति के मापन के लिए नहीं किया जाता है? तो जिस विधि का उपयोग नहीं किया जाता है वो है तार्किक विधि, और जिसका किया जाता है वो है प्रत्य प्रत्याख्यान विधि, पहचान विधि, पुनः सीखना विधि, या फिर जो दूसरी है वो है पुनः निर्माण विधि, ठीक है। और यहाँ शब्द आया है स्मृति, स्मृति से आप याद रख लीजिए विस्मृति, ठीक है। विस्मृति यानी कि विस्मरण के जो कर्व दिए थे वो दिए थे एबिंगहॉस ने, ठीक है।
एबिंगहॉस ने एबिंगहॉस ने दिए थे, ठीक है। और ये जर्मन के थे। इन्होंने अधिगम पर प्रयोग करके कुल 2100 निरार्थक शब्द दिए थे, यानी कि अर्थहीन शब्द दिए थे। और जिस सूत्र के आधार पर दिए थे वो था सी वी सी। ये भी पूछा जाता है, ये भी याद रखना प्लीज़। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण टी ए टी का विकास डैश के द्वारा किया जा, किया गया था। तो ये जो टी ए टी परीक्षण था ये किया था मॉर्गन एवं मुरे ने, और ये किया था 1935 में। और इसमें जो कार्ड होते हैं वो कुल 30 कार्ड यूज़ होते हैं, और जब हम ये प्रयोग कर रहे होते हैं उस समय ओनली 20 कार्डों का प्रयोग किया जाता है। इसमें जो पहले कार्ड थे वो कुल 31 कार्ड थे, ठीक है। और बाद में मरे के द्वारा एक कार्ड हटा दिया गया तो ये 30 रह गए, और जो कार्ड हटाया गया था वो था 16वां कार्ड। ये जो कार्ड था ये ब्लैंक कार्ड था और इसमें रचना शक्ति और कल्पना शक्ति सर्वाधिक थी, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और ये इसका जब हम प्रयोग करते हैं तो तीन प्रकार के, यानी कि तीन प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं या फिर तीन प्रकार के जो पक्ष रखे जाते हैं, ठीक है, ये भी याद रखना। पहला होता है कि जब हम बच्चों को चित्र दिखाते हैं तो पूछते हैं कि इसमें पहले क्या हो रहा था, ठीक है, फिर पूछते हैं अब क्या होगा और आगे क्या होने वाला है। इस तरीके के तीन प्रकार के पक्ष रखे जाते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान है। तो मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान है कि बाल केंद्रित शिक्षा, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन सही है वो है डी, यानी कि बाल केंद्रित शिक्षा। अब देखते हैं नेक्स्ट, कौन सा वृद्धि और विकास के सिद्धांत से संबंधित नहीं है? तो देखिए जो संबंधित है वो है निरंतरता का, समन्वय का और व्यक्तिकता का सिद्धांत। जो नहीं है वो है वर्गीकरण का सिद्धांत, यानी कि जो इसका आंसर सही होगा वो है बी, वर्गीकरण का सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा शिक्षण में पाठ प्रस्तावना सोपान सीखने के किस नियम पर आधारित है? तो ये जो प्रस्तावना सोपान है ये सीखने की तत्परता के नियम पर आधारित है, ठीक है। यानी कि हम पहले प्रस्तावना इसलिए रखते हैं कि बच्चे सीखने के लिए तत्पर हो जाएं, और ये जो तत्परता का नियम है ये किसने दिया था? ये थॉर्नडाइक ने दिया था। उनके जो मुख्य तीन नियम थे उनमें से एक है, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट, संप्रत्यय निर्माण का प्रथम सोपान है। तो जब भी कोई संप्रत्यय निर्माण होता है उसके लिए प्रथम सोपान होता है प्रत्यक्षीकरण, ठीक है, यानी कि हम उसे सामने से देखें या फिर उसके प्रत्यक्ष रूप से अनुभव लें, तो इसे ही हम कहते हैं प्रत्यक्षीकरण। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेक्षणात्मक अधिगम संप्रदाय डैश के द्वारा दिया गया था। तो ये जो प्रेक्षणात्मक अधिगम है ये दिया था बंडूरा ने, ठीक है। और इससे आपको याद रखना है, बंडूरा ने जो सिद्धांत दिया था उसे हम कहते हैं मॉडलिंग Theory, ठीक है, मॉडलिंग Theory कहते हैं। और कुछ टर्म भी दिए थे जैसे कि सेल्फ एफिशिएंसी, और इन्होंने जो इन्होंने जो मॉडलिंग के चरण बताए थे वो कुल चार चरण बताए थे, ठीक है, चार चरण बताए थे। कौन कौन से? अटेंशन, रिटेंशन एंड रिप्रोडक्शन और मोटिवेशन, ठीक है, ये भी याद रखना है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। उदाहरण, निरीक्षण, विश्लेषण, वर्गीकरण और नियमीकरण निम्नलिखित में से किस विधि के सोपान हैं? तो ये जो सोपान है ये है आगमन विधि के। अब ये जो आगमन विधि है ये किस नियम पर काम करती है? ये करती है उदाहरण से नियम की तरफ, ठीक है, यानी कि इस विधि में हम उदाहरण पहले देते हैं और नियम बाद में बताते हैं। और इसके कुछ नियम याद रखने हैं जैसे कि मूर्त से अमूर्त की ओर, स्थूल से सूक्ष्म की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर, विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, ये आपको याद रखने हैं। और व्याकरण के जो नियम होते हैं उनको स्थापित करने के लिए ये उपयोगी होती है क्योंकि इसमें उदाहरण पहले दिए जाते हैं। और यहीं अगर बात करें निगमन विधि की, तो इसमें नियम पहले देते हैं और उदाहरण बाद में, यानी कि पहले से जो स्थापित नियम है, नियम या सूत्र हैं, उनका ही प्रयोग किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है बी, यानी कि आगमन विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवधान के अवधान के आंतरिक अथवा व्यक्तिनिष्ठ निर्धारक है। अवधान यानी कि ध्यान, ठीक है, तो इसके जो आंतरिक एवं व्यक्तिनिष्ठ निर्धारक हैं वो है रुचि, लक्ष्य, अभिवृत्ति, यानी कि आपकी उसमें रुचि कैसी है, लक्ष्य के प्रति आप कितने तत्पर हो और आपका दृष्टिकोण कैसा है, यानी कि अभिवृत्ति। तो इसका जो सही आंसर है वो है ए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल मनोविज्ञान का क्षेत्र है। तो बाल मनोविज्ञान का क्षेत्र है गर्भावस्था से किशोरावस्था की विशेषताओं का अध्ययन करना, ठीक है, तो इसका जो सही होगा वो है डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह अवस्था जो कि माता के 21वें गुणसूत्र जोड़े के अलग ना हो पाने के कारण होती है कहलाता है। तो ये है डाउन सिंड्रोम, ठीक है, यानी कि ए। और इसमें आपको याद रखना है जब 46 की जगह 47 गुणसूत्र हो जाते हैं तो होता है डाउन सिंड्रोम, और अगर 46 की जगह 46 की जगह 45 गुणसूत्र हो जाते हैं तब इसे हम कह, तब जो सिंड्रोम होता है वो होता है टर्नर सिंड्रोम।
ठीक, और एक याद रखना है कि 46 की बजाय अगर 47 गुणसूत्र हो जाए और इसमें जो लिंग गुणसूत्र है वो दो की बजाय तीन हो जाए, तब जो सिंड्रोम हो जाता है वो है क्लीन क्लीनफेल्टर सिंड्रोम। ठीक है, इसका जो आंसर सही है वो है ए, यानी कि डाउन सिंड्रोम। अब देखते हैं नेक्स्ट, कोहलबर्ग के अनुसार किस अवस्था में नैतिकता बाहरी कारणों द्वारा निर्धारित होती है? तो ये है पूर्व पारंपरिक अवस्था। ठीक है, जो कोहलबर्ग थे इन्होंने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया था और इसमें जो लेवल बताए थे, लेवल वो कुल बताए थे थ्री और जो स्टेज बताई थी वो है सिक्स। ठीक है, यानी कि हर लेवल पर कुल दो स्टेजेस होती हैं और जो लेवल थी वो थी पूर्व पारस्परिक या फिर पूर्व परंपरागत अवस्था, दूसरी थी परंपरागत या फिर पारस्परिक अवस्था, तीसरी थी पश्च पश्चात पारंपरिक या फिर पारस्परिक अवस्था। तो ये इनकी कुल तीन लेवल थे और स्टेजेस कुल सिक्स थी, ये भी आपको याद रखना है। आप देखते हैं नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही क्रम है? तो इसका जो सही क्रम है वो है डी, यानी कि अंडाणु शुक्राणु, फिर युग्मज, फिर ब्लास्टोसिस्ट। नेक्स्ट है, अंतर्मुखी, बहिर्मुखी तथा उभयमुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण डैश के द्वारा किया गया है। तो अंतर्मुखी, बहिर्मुखी एवं उभयमुखी जो व्यक्तित्व है इसका वर्गीकरण किया है युंग ने। बट वास्तव में युंग ने जो वर्गीकरण किए थे वो दो ही थे, यानी कि अंतर्मुखी और बहिर्मुखी, और जो ये उभयमुखी है ये इनके बाद में शिष्यों ने किया है, ये आपको याद रखना है। एंड आज की वीडियो हम लोगों ने कुल पंद्रह क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं एंड I hope ये आपको पसंद आए होंगे। अगर ये आपको पसंद आए हैं तो प्लीज़ आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.